वेलकम बैक टू गाइस आज की वीडियो बहुत रहा इंटरेस्टिंग होने वाले क्योंकि जसकी आपको पता है कि आपने हमने प्रीवेस वीडियो में इसमें पेमें गेटवे इंटरीरेशन किया था उके रेजर पे से भी किया था ट। आज आज की वीडियो में हमारा ये डेटवेस में रखाट हो रहा था बट आज की वीडियो में हम इसका यहां भी पेज बना लेंगे आज की वीडियो बहुत यादा इंट्रेस्टिंग होने वाली तो प्लीज वीडियो के साथ बने रहे हैं एक लाइक जरूर देदना वीडियो का ठीक है एंट चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हूं को को कि मैं आपके लिए वैस्ट कॉंटेंट प्रोवाइड करता हूं एंट फ्रेंट्स हमने प्रिवेसली बहुत सी वीडियो यहां पर देखिए अपलोड कियो है चैनल पर आप जाके चेक आउट कर सकते हैं इसमें बहुत सरी वीडियो आ गई है यहां पर करता हूं पहले यहां पर करता हूं तो देखिए मैं दुबारा करता हूं तो मैं यहां पर आया कार्ट में इतले हमारे प्रोड़क्ट एड है यहां पर मैं एक न्यू पेमेंट करूँगा ठीक है एक और प्लेस करूँगा मैं दुबारा यहां पर मैंने एड कर दिया कर लेता हूं कि टेक्ष्ट मोड है भी ठीक है तो देखी है हमारी पेमंटन हो गई है ओके एंड यहां से सिधा हमको हमपेज़ पर लिए आया और सिधा हमको ओडर पेज़ पर जाना है ठीक है यहां से सो पहले मैं क्या करूँगा है यहां से मैं क्लाइंट में आँगा पहले में इसकी सीसे ओपन कर लूँगा ओके यहां पर इसका राउट बना लेंगे ओर्डर्स ओके यहां से ओर्डर्स यहां पर आएंगे ओर्डर्स यहां करूंगा and यहां से ओर्डर्स ठीक है यहां पर पेज बना लूँगा जल्दी से सो मैं यहां पर बनाव एक पेज ओके और जल्दी से नहीं पर काम करने स्टार्ट करता हूं import react from छिगा? यहाँ पर आए ओके एंड इसके बाद हमको यहाँ पर एच्टू एच्टी एंड इसमें देंगो मैं ओर्डर्स ओके एंड देखे इस डॉप दन पर जाँगो मैं है है तो मैं कॉंपरेंट में है यह वाला यह रहा ठीक है यहाँ पर मैंने प्रिवियसली यह भी किया हुआ देखे एंड इसके यहाँ पर इसे रैप कर देंगे लिंक टेक से तुम्हें यहाँ पर मैंने ओर्डर्स कर दिया एंड उसके बाद मैं ओपन करूँगा चकाउट का पेज यहां से श्लेश ओर्डर कर देंगे प्रेमंट होने के बाद सीधा ओर्डर पेज पी जाएगा ठीक है एंड इसको क्लोस कर दूँगा अब देखिने हाँ पर यहाँ पर हमाँ ओर्डर इस सेक्शन इस नोट इफाइन तो यह स्मॉल आएगा तो मैं दुबारा यहां पर करूँगा रिफ्रेश हो रहां पेज इगमेंट मैं से क्लोस करता हूं अभी यहां से थोड़ा सा करूँगा अब देखिए यहां से स्टाट होना था ठीक है ना सो मैं सबसे पहले क्या करूँगा यहां पर यहां पर यहां पर विंडो डॉट इस्वाल टू जीरो ठीक है ना तो इससे क्या होगा जब भी हमारा पेज ओपन होएगा ना नियू पेज तो वह स्टार्टिंग से यह टॉप पर से ओपन होगा ठीक है देखिए मैं आपको दिखाता हूं अब मैं आपको स्कॉल करते था हो एंडिया ओर्डर देखिए गाइस पूरा यहां से स्टार्ट हो रहा है ठीक है तो हम जल्दी से यहां पर अपकाम कर लेते हैं अपना यहां पर मैं मोंगो डीबी ओपन करता हूं यहां इसकी अंदर टेबल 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 स्ट्रिट ओके यहां पर आ गया एंडि इसके अंदर मैं जल्दी से लोगिन कर लेता हूं यहां से टी हट हो याएगा ओके एंडि इसके बाद ट्यार एंडि इसमें टी एक एंडि एंड लोगिन करूं है यहां पर एंड देखते हैं इसमें क्या के फिल्ड्स हमारी डिस्पले हो रही थी ठीक है मैं और क्लेक्शन में जाओंगा एंड इसके बाद सीधा कलेक्शन में मैं क्लेक्शन में आया सिधा एंड दीखिए यहां मैंने प्रिवस्ली ओडर किये वे थे यह हमारे सारे ओडर आ रहें ठीक है एंड इनिकों को डिस्पले कराना है ठीक है तो दीखिए यहां पर क्या क्या आ रहा है हमारा पहले पेमंट आईड करेंगे ठीक है ना पेमंट आईड इस सारे कॉलम यहां पर हम एड कर लेंगे एक पेमंट आईड हो गई एंड यहां पर नेम यूजर का एंड उसका फॉन नंबर ठीक है एंडुका अइड्रेस कंप्लीट आद पाशचा पंपलीट एंड शिकी बास का पिन कोड एंसक्वाद अमाउंट टिकना एंड पेमंट आइडी पेमंट आइडी तो हमने अल्यडी एड़ी कर लिये यहां पर इमेल आइड एंसके बाद हमारे पॉडेक्ट में कैसे दिखंगा भी दिखंगा आपको यहां या ठीक तो हमारा है यहांपर कैसे यहां पर डिस्प्ले हो गई है तीक है मेरेक आप सब्सक्राइब करेंगे त्यां है उससे क्या होगा हमारे यहां पर बेक्ग्रांड आजाए का थोड़ा सा यह ऐसा आजाएगा ठीक है यहां पर एक प्रड़क्ट का भी प्रड़क्ट टिक है यहां पर प्रड़क्ट के अंदर इस सारे प्रड़क्ट है अच्छा यह देखे प्रड़क्ट की आई डी भी जा रही है ठीक है एंड मैं यहां पर एक बार चेक करता हूं कि यह प्रड़क्ट हमारा है के नहीं हाँ पर कि हुआ कि हमको पहले देखना पड़ेगा कि हमने यहां पर यहां पर क्या किया एड किया हुआ है अच्छा दिखिए कि काट डाइटा हमारे इसके रहा है ठीक है न है तो मैंने क्या कम करा काड़ डेटा की अंदर सारा हमारा डेटा था कि सो यहां पर मैंने सारव प्रड़क्ट डेटा में यह फील कर दिया है ओक यहां पर लोग कराके देखता हूँ अपना कार्ड डेटा और देखिए यहां पर डिफॉल्ट में हमको ने वह देना पड़ेगा मैं यहां पर अपना सर्वर उपन करता हूं मोडल में और जाएंगे यहां पर सब्सक्राइब करें इस्टेटास में ठीक ना इस्टेटास में टाइप होगा मारा ऐसे टाइप होगा मारा इस्ट्रिंग ओके यहां पर डिफॉल्ट में होगा हमारा प्रेंडिंग ठीक है अब मैं यहां से क्या करता हूं इस सारे मुझे एक बार रिमूप करने पड़ेंगे ठीक है जब मैं कोई और प्लेस करता हूं न सो पहले इसको स्टेटस होगा पैंडिंग में फिर एड्मिन जाकर उसको अप्रोव करेगा ठीक है देखिए हम मैं दुबारा एक न्यू और करों अठीक है तो मैं जांगो दुबारा एक न्यू ओर्डर दुबारा करता हूं और देखिए सबसे पहले मैं यह देखता हूं कि हमारे यहां पर ऑपन हो रहा है मतलब चुकर रहा है तो न मैंने किलिक किया मैंने एंड देखिए यहां पर सीधा मेरा यह देटा मारा आ गया है जिसमा सारे लेकिए मारा जातुरा प्रोडक्ट आइडी बगरा सब जा रहा है है यहां पर पर जो हम प्रोड़क्ट करें प्रोड़क्ट नेम यहां प्रोड़क्ट आईडी भी जाएगी ठीक है प्रोड़क्ट आईडी टाइप इस्ट्रिंग ओके बस ए ठीक है ना त्पूर्ट आईडी अन्य अपर क्या और का थीरु प्रोड़क्ट नेम पर जब वहां से ओडर कर रहे हैं सहंब क्या के जा रहे यई गान पर तो प्रोटक्क के अंदर कर देटा पर भोस सारी चीज़ अथिए ठीक ना टो सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब तो इस सारा स्टोर नहीं हो रहा है क्वामें यहां पर क्या करता हूँ यहां पर यहां पर कर तो प्रोटक्ट आई डी जस्ट आ मिनिट को सब टोटल को सब टोटॉटल यहांस पर थीख है एंड इमेज, इमेज भी ठीक है, एंड टोटल, सब टोटल है यहाँ पर ठीक है, सब टोटल, ओके, अब जाये गए, तो मैं दुबारा एक पेमेंट यहाँ पर करूँगा, न्यू पेमेंट करके जल दीजे, देखें, मैंने उसको उसी वीडियो में इसले नहीं बताए, क्योंकि वीडियो काफी लंबी हो जाती, अब देख यह सीधा ओडर पेज पर ले जाया अगम को, अब मैं यहाँ पर चक करूँगा, कि हमारा ओडर में कैसे कैसे प्लेस हुआ है, ठीक है, यहाँ प्रड़क के अंदर, अब यह प्रवापर हमारा आया है, ठीक है, प्रड़क्ट आइडी में यहाँ पर सेव हुई है, ठीक है यह भैत्रिन हो गया कहा हो अब देखें, इसको मैं क्लोस कर दूँगा, एंड चेक आउट को भी क्लोस करूँगा भी, एंड यहाँ पर प्रड़क की आईडी होईगी, यहाँ पर कितने, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आट, नो, दस, दस आईटाम है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, यहाँ जल्दी से, यहोगा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, मैंने दस, यहाँ पर, एड कर लिया, ठीक है, तो हमको यहाँ पर क्या करना है, यूद इफेक्ट में, fetch data from API, and मैंने API का route क्या बनाया था, मैं जाता हूँ, server में, and यहाँ पर आता हूँ, orders, ठीक है, slash API में, orders, dot then, यहाँ response आएगा, ओके, and यहाँ पर एक state लूँगा, orders, set orders, use state, and array, ठीक है, इसके अंदर, यहाँ पर response हाजागा, ठीक है, अब देखे, यहाँ पर हमको क्या करना है, यहाँ order, यहाँ index, यहाँ पर return आएगा, यह पूरा TR, and यहाँ पर जितना हमारा order थाना, तो एक ही यहाँ पर display होएगा, भीकू के मारा एक ही order है, orders.map, लगता है हमारा API, काम नहीं किया API ने, यहाँ पर पेज नेशन लगी हमारे, so यहाँ पर, orders.order list का ऐसा होगा, अब देखिए हम को यहाँ पर page nation भी लगानी है, so हम यहाँ पर आएंगे, हम आएंगे अपने admin में product के अंदर यह रहाँ ठीक है, मैं इसके पॉपी करता हूँ, एंड यह API में ने call करी है, यहाँ पर ठीक है, एंड उसके बाद, मैं पहले page nations इसे copy करूँगा, एंड इसके बाद, यहाँ पर ठीक है न, एंड इसे copy करूँगा, यहाँ पर details हमारी आई थी, order समगए, एंड इसके बाद total pages ठीक है, एंड यह page nation नाम का हमारा यह material UI खता, इसे copy करेंगे, यहाँ पर paste, एंड on change पर handle change, यह function call कर लेंगे, copy करेंगे जो मैंने अल्रडी बनाय हुआ है यहाँ पर ठीक है, एंड यहाँ पर, orders यह replace कर देंगे, एंड यहाँ पर set orders, ठीक है, एंड यहाँ से set page, एंड यह पर copy कर लेंगे, इस सब कुछ मैंने आपको अल्यटी बता हुआ है, ठीक है न, set order हो गया, set page ठीक है, एंड यहाँ पर value, चेक करते हैं एक बार pagination को भी हम, यहाँ से add कर लेते हैं ठीक है, यह राप pagination का, एंड मोग पर जाँओ इसको import कर लूँँ जल्ली से, अब यहाँ पर वो पेजनेशन डिस्प्ले की न वी तुकि मैंने यहाँ पर कंडिशन लगार रखिये यह वाली, अब देखिए, देखिए पेजनेशन हमारी आ गई ठीक है न, यहाँ पर जाएंगे, कि टेबल फुटर हमको मिलेगा, CSS की, यहाँ से ठीक है, इसे पॉपी कर लेंगे पूरा, एंड नीचे यहाँ पर पेश्ट, ठीक है, जाएंगे, कि यहां पर आ गई अब ठीक है अब यहां पर मैंने ऐसे कर दिया अब देखिए अब यह तो आ गई हमारा अब मैं यहां पर जल्ली से प्रफेक्ट लिए काम कर लेता हूं ठीक है अब यहां पर आउंगों यहां पर होगा मारा और अट लिए तो कहलें अब यहां पर पेमेंट आइडी हमने चेंज किया तो पेमेंट आइडी यहां पर डिस्प्ले हमारी हो जाएगी मैं परले सब कुछ चेंज कर देता हूं ना एक बार में रिफ्रेश करूंगा मैं इसके बाद है पेमेंट आइडी के बाद हमारी प्रोडक्ट्स तो यहां पर प्रोडक्ट की हम आइडी देंगे एंड यहां पर सिंपल बता है हम क्या देंगे क्लिक है टू व्यू ठीक है यह प्रोडक्ट के लिए हमारा एंड उसके बाद हमारा देंगे यहां पर आइडी तो आ चुकी है यहां पर आप नेम देंगे किसका यूजर का नेम यह रहा ठीक है मैं समय पहले रिप्लेस कर दूंगा इंको ठीक है न यहां पर है नेम नेम के बाद है हमारा फोन नंबर हो अपाँ जया है फोन नंमर के बाद अड्रस पोन नंबर दक्रेडर्स के बाद है हमारा 편 code पिन कोड के बाद हमारा टोटल अमांट टोटल आमांट यह आ गया एमेल एमेल के बाद है हमारा यूजर आईडी यूजर आईडी एंड लास्ट में हमारा डेट एंड टेट यह रहा ठीक है सो देट अब मैं यहां पर रिफ्रेश्च करूँगा एक बार एंड देखिए सारा चीज डिस्प्ले होकर आएगा मेरे यहां पर कि तो देखिए यहां पर सबकुछे डिस्प्ले हो करना पड़ेगा यहां पर स्ट्रोलिंग नहीं आ रही है और टेबल मैंने यहां पर क्या कम किया और टेबल के अंदर टीडिया जो वाइट इस्पेस नो रेप ओके इतना कर दिया मैंने अब यहां पर स्कॉलिंग आ गई है ठीक है यहां पर टीडिय हो गया यहां पर टीडिया भी कर देंगे तो यह और टीडिय के अंदर स्कॉल आ जाएगा ठीक है तो यहां पर डार्क की जगा मैं करता हूं लाइट लाइट थोड़ा अच्छा लगेगा यहां पर मैं एक और चीज कर दूँगा तेबल बॉर्डर नाम की किलास एड करें उससे क्या होगा मारा यहां पर ना बॉर्डर आ जागा टेबल के अंदर देखिए तो यह थोड़ा मारा डिफ्रेंशिट लग रहा है ठीक है ना आशने और इस से पहले अधर नैंने क्ट है कि इंड इसको यहां पर हम कर रहेंगे ना यां अधिक है यहां पर इस्टेटास हमारा पेंडिंग है ठीक है एंड इसको कैसे यहां पर एक बैच लगाएंगे हम ठीक है लेबल देखे पैंडिंग आ रहा है ठीक है अगर पैंडिंग है तो यहां पर क्या आएगा इस पैंड में ओडर इड़ी डॉट इस इगना यहां पर अधर्वाइज यहां पर अगर हमारा पेमेंट का यह जो हमारा वह स्टेटस कंप्लीट होता है यह यहां जाएगा ठीक है अब चेक करते हैं यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर अगर मैं यहां करते हूंगा ग्रीन हो गया ठीक है ना तो इसको कैसे लिंगे हम अगर आए अगर बढ़िया चला अगरा एंड इसको अभी पैंटिंगे करते हैं अब अधिक अदित करती और अब दुबार चकी करेंगे इसलिए ना एंड यह मारा हो गया अब देखें क्या करना यहां पर यहां पर किलास टेक्स ब्लू ठीक है टेक्स ब्लू नाम की क्या है यहां पर किलास है चेक करने पड़ेगा हमको यह रहा ठीक है टेक्स ब्लू लगाने से यहां पर यह ब्लू तो हो गया है एंड यहां पर जाएंगे यहां पर क्लिक करने पर हमारे सारे प्रोड़क्ट डिस्प्ले हो जाएंगे ठीक है तो देखिए वह कैसे कराएंगे डिस्प्लेएंगे यहां पर करदर नाम के क्लास भी मैंने अड़ करती जैसे हमारा है यहां पर ठंब बन के आजए ठीक है अब देखिए इसके क्लिक पर नाम को यहां पर एक नीचे एड़ करा देंगे इसमें इसके सारे प्रोड़क्ट ठीक है इस और से जितने भी हमारे प्रोड़क्ट हैं वह यहां पर डिस्प्ले हो जाएंगे तो देखिए वह कैसे करेंगे तो यह हमारा यह है ओके इसके अंदर टेबल ट्यार एंड टीडी ठीक ना उसके अंदर क्या क्या आना चाहिए प्रोड़क्ट का यह प्रोड़क्ट आईड आएगी यह टी अची करता हूं ठीक ना इसके अंदर इसके अंदर प्रोड़क्ट आईडी इसके क्लिक पर वैसे ही डिस्प्ले करा देंगे ठीक ना इसके नीचे इसको यहां से कट किया हमने और यहां पर जाएंगे यह चीज ठीक है ना यहां पर क्या करेंगे हम ऐसा कर लेंगे यहां पर ऐसा कर लेंगे ठीक है तो देखिए ऐसे एक यह कर लिए हमने एंड के बाद है प्रड़क्ट टाइटल ठीक है एंड के बाद है कॉइंटिटी एंड के बाद है हमारा प्राइस एंड के बाद है प्रड़क्ट की इमेज प्रड़क्ट इमेज या इमेज ऐसे रखे नहीं है आपर ठीक है ना एंड इमेज के बाद सब टोटल अब देखिए यहां पर कैसे डिस्प्ले होता है कि यह डिस्प्ले ऐसे हो रहा है आप ठीक है एंड यहां पर हमको क्या करना पड़ेगा है टी यार ही टेबल नहीं आएगी यहां पर टी यार ही आजाएगी ठीक है सिंपल एक दो तीन चार पांच कि यहां पर ज्यादा थे यहां पर आगया कम कम ठीक है तो यहां पर हम जितना उतना ही रख देंगे ठीक ना इसा कॉपी करेंगे यह होगे ट्यूडी ठीक है यह आ गया है ठीक है यहां पर आप चाहिए उसको मॉडल में भी ओपन कर लेंगे वरना मैं तो ऐसी किया सिंपल ठीक है भी के लिए यहां पर आप चाहां करना पड़ेगा मैं और डॉट प्रोड़क्ट और डॉट प्रोड़क्ट और यहां पर क्या आएगा प्रोड़क्ट की आईडी कि यहां पर हमको प्याँ करना पड़ेगा आप करते हैं यहां पर यहां से अटाते हैं इसको ठीक है ना सिंपल इसको मॉडल में ही ओपन कराएंगे इसके क्लिक पर हम सारे प्रोड़क्ट को डिस्पले करा देंगे इसके अकॉर्डिंग ठीक है ना कि मैं यहां पर जाओंगा को में मैं जाओंगा मॉडल डायलोग पर जाओंगा यह वाला ठीक है अल्रड़ी मैंने यहां पर बनाए हुआ यह वाला लोकेशन का ठीक है सो हम इसे ही कॉपी कर लेंगे यहां पर सो मैं यहां पर आऊंगा एप.gs में देखिए यह रहा ठीक है सो मुझे क्या के कॉपी करना होगा यहां पर यह सब कॉपी करना पड़ेगा मुझे ठीक है एंड इसको कहां पर ओपन करना इसको कहां पर डिस्प्ले करना पड़ेगा मैं सबसे नीचे यहां पर ठीक है एंड इसके पहले क्या करूंगा यहां पर यहां पर भी तो तिक एप नीचे आऊंगा एंड प्रेखर के बाद डायलोक यह बंद ठीक है ना यहां पर पहले मैं का करूँगा ट्रू करतुगा यहां पर यहां पर अब जल्दी से यहां पर लिया है तीनों कॉपी करूँगा कि से इंपोर्ट करूँगा जल्दी से अ मोडल में बैटर रहेगा ठीक है एक अब देखिए इसके बाद अब देखते हैं यहां पर मोडल डिस्प्ले होता है नहीं होता हमारा प्रॉपस इस नॉट डिफाइन तो यह प्रॉपस क्या बोल रहा है कहां पर यह रहा ठीक है यह जग हमरा प्रॉडॉक्ट्स और कहां पर है प्रॉपस और तो कहीं नहीं प्रॉपस देखे यह डिस्प्ले मारा हो गया है ठीक ना इसी के अंदर ही हमाँ अपने complete वो जो मारा product था वो display करा देंगे ठीक तो मैं क्या करूँगा यहां पर जो यह मैंने table बनाई थी इसे copy किया यहां पर ठीक है एंड यहां पर क्या क्या आएगा हमारा प्रोडॉक्त आईडी रप्रोडॉक्त आईटल अन्ड क्वैंटिटि ओके अन्ड इसका प्राइस यह बैस्ट रहे गा हमारे लिए ना और उसकी प्रोडॉक्त की इमेज हमारा यहां पर आ जाएगी ठीक है एंड प्रोडॉक्त इमेज के बाद सब टोटल बस किसा अटा देंगे ठीक है एक दो तीन चार पांच यह है ठीक है यहां पर यहां पर क्या करूंगे टीयार एंड टीडी एक दो तीन चार पांच है ठीक है यहां देखेंगे यह अमरे टेवल यहां पर आगई ठीक है कितना अच्छा लग रहा है यहां यहां अच्छा सा एंब फॉर कर अ कहा है यहां पर थोड़ा से स्पेस हमारा आजया नीचे है अ तो वेरे गुड अब देखेंगे यहां पर प्रडाक्ट्ट रिमेज यहां प्रडिक्ट रिमेज के अंदर न कि हम को क्या चाहिए इमेज चाहिए तो मैं यहां पर क्या करूंगा एक complete open ऐसे कर लूँगा यह मेज आ गई है कि यहां पर ठीक है यहां पर देखिए मेज आ गई होगी कि यह मेज यहां पर आ गई कि इसको यहां पर यहां पर और टेबल यहां यहां यह और टेबल आ गया और टेबल के अंदर यहां विट्थ हो जाएगा हमारा सेवंटी पिएस हाइट सेवंटी पिएस ओवर्फ्लोव हिडन इसके अंदर यह हमारी इमेज है विर्थ अंडर परसंट एंड वाकी ऐसी रहन देंगे देगे ठीक ना कोटी कर देंगे है यहां पर अभी थोड़ा अच्छा लग रहा है ठीक ना अब देखिए इसको मैं क्लोस कर दूंगा एंड इसको हमको ना ओपन अपनेंट क्लोस करना है ठीक है सो देखिए यहां पर हम क्या करेंगे क्लिक हेर टू यह वाला है तो प्रोड़ेट्स ठीक है एंड शो प्रोड़ेट्स के अंदर हमको क्या करना है आपर देखिए सिंगल डिटेल का जैसे हमने आईडी आजएगी यहां पर आई थिंक यहां पर जोब हम कर रहे हैं कि और में जाएंगे तो यहां पर हमको ना आईडी भेलने पड़ा ही देखिए और डॉट आईडी यह वाली ठीक है आईडी यहां पर जाओंगा यहां पर आईडी आजएगी यहां पर जो मैंने इसको इसको फॉल्स पर देना भी के लिए हम यहां क्लिक करूंगा देखिए यहां पर आईडी आ गई है सेवन भी एफ वाली यहां देखो ठीक है अब हमको यहां पर क्या करना है जो यहां पर आईडी आ गई है सेटर फ्रॉम एपी आई शिलेश एपी आई इसका एंड पॉइंट किया था सबर में जाएंगे हम राउट में जाएंगे ओर्डर के अंदर यहां पर ओर्डर के अंदर ऐसे करेंगे और यहां पर जाएगा आईडी डॉट देन इस टेमिनेट डॉट देन यहां रिस्पॉंस हाजाएगा अब चैक करते हैं हम जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो इससे रिलिटेड डेटा यहां पर आजाएगा यह तो यह कंसोल आएगा ठीक ना अब देखें मैं ओपन करूंगा इंस्पेक्ट अलिमेंट यहां पर आऊँगा और नेट रॉक पर जाऊँगा कि अधिक गाइस जैसे क्लिक करूंगा यहां पर तो देखें इसकी इंफोमिशन सारी यहां पर आगई ठीक है एंड यहां पर एक इस्टेट लेंगे हमने फिल कर दिया अब इसके बाद मैंने क्या कम कर रहा यहां पर सारी डिटेल्स हमारी आ गई है ठीक है ना सो यहां पर हम क्या करेंगे अब इसको मॉडल को ओपन कराएंगे इस फिट लेंगे इस ओपन मॉडल सेट इस ओपन मॉडल ओके डिफॉल्ट पर फॉल्स जैसी यहां पर रिस्पॉंस आता है उसके बाद इसको ट्रू कर दो ठीक है एंड इस ओपन मॉडल को का कर यहां पर लगा देंगे यहां पर ठीक है एंड यहां पर करेंगे on click ओके एंड on click पे होगा सेट इस ओपन मॉडल फॉल्स ठीक है ना अब इसको मॉडल जो ओपन करा के दिखाता हूं मैं अभी आपको अब मैं इस पर क्लिक करूंगा तो model हमारा open हो जाएगा देखिए ठीक है model open हो गया यहां से close गयो रहा हमारा अब हम क्या करेंगे यहां पर dynamic data लेके आएगे ठीक है तो यहां पर क्या था वो products है ठीक है स्याव products.length products.map item index मैंने यहां पर जो पहले कर रहा था ना TR में मिलको एक index भी देना है यहां पर की में बना वार्णिंग देगा यहां भी add कर दिया है नीचे भी हम करेंगे return return में लिए यह टेबल रो टिक ना यहां पर सबसे पहले प्रॉटकत डी item item . product id रहुआ अन्ड यहां पर प्रॉटकत का नेम होगा एंड यहां product title आ जाएगा ठीक है and image की अंदर देखे image की अंदर हमको क्या करना है हम जाएंगे पॉंपोनेंट में प्रोटक्ट आइटम की अंदर यहां and यहां पर प्रोटक्ट आइटम की अंदर यहां and यहां पर जो image आ रही है न यहीं अच्छा सभी हो ठीक है ना एंड इमेज के अंदर आएंगे हम आईटम डॉट इमेज ठीक है तो यहां पर यह एर्रेक दे रहा है अब ठीक हो गए ठीक है ना एंड इमेज के बाद क्या है हमारा quantity quantity ठीक है ना एंड quantity के बाद क्या है price के सब्टोटल price and and mass of total अब देखिये completely dynamic हो जाएगा मारा product.map is not a function यह क्या हुआ यहां पर set products आएगा आ तो रहा प्रोडेक्ट्स अच्छा तो देखिया हमको एक चीज़ करना पड़ेगा है यहां पर मैं जागो नेट्वरक में ठीक है ना एंड रिफ्रेश्च करना एक बार अब के लिए करमो देखिये इस पर हमारा data देखिये आया यहां पर यह object अच्छा अब करना पड़ेगा है अब रिफ्रेश्च करते एक बार अच्छा है यहां पर आ चुका है यहां देखिये image भी आ रही है ठीक है तो यहां पर मुझे क्या कम करना पड़ेगा यहां पर सेकंड वाले को इस पैन में यहां पर एड़ करना पड़ेगा एंड यहां पर इस्टाइल में वाइट इस्पेस अच्छिक नहीं यहां पर में एक बार रिफ्रेश्च करके देखता हूं मैं रिफ्रेश्च करूँगा यहां पर नॉर्माल एंड यहां टिस्प्ले ब्लॉक अच्छा सिंपल इसको कट कर लो यहां पर पेस्ट कर देंगे क्योंकि हमको यहां पर नहीं दिखाना यहां यहां पर एक काम और करेंगे हम डॉट सभिष्टियार जीरो से थर्टी एंड प्लस डॉट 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 सिरस अभी श्टिंग सभी श्टियार लगा देंगे करी खाएजसा है कि मृग यहां थोड़ा से एच्छा लग रहा है ठीक है ना यिस सारे हमारेimenä और से यहुटर से लेटेड सारे परडक्ट है ठीक है ना सब हमारे यह तो हो गया काम ठीक है मैं औरखिय यहां पर हम 것이 on your weekly opportunity also उसके बाद हमारा ये order जब होगा जब ये admin इसको अप्रोब करेगा ठीक है एंड देखे हम क्या करेंगे अब admin पर जाएंगे अपने admin की table बनाने पड़ेगी हमको material UI के अंदर ओ sorry admin के अंदर ठीक है so मैं सब को close करता हूं इसको भी पहले इसको close करता हूं ठीक है एंड मैं open करूँगा अब admin को यहां पर page के अंदर जल्दी से में page बना लूँगा orders के अंदर index.js okay and यहां पर const okay and यहां पर export default orders ठीक है एंड यहां पर अब मैं क्या करूँगा मैं एक बार दूसरा page open करूँगा कोई सा भी यहां पर चैसे चल रहा है ना बैस चलाऊंगा राइट कॉंटेंट का ठीक है कॉपी करूँगा और यहां पर पेश्ट return and यहां पर orders ठीक है यहां पर इतना हो गया and हम जाएंगे यहां पर जल्ली से अब यहां पर इस पर आउट बनाएंगे यहां पर आएंगे जल्दी से and यहां पर orders यहां पर orders ठीक है यहां नीच आएंगे इससे कॉपी करेंगे orders में okay and यहां पर जल्ली से orders and close ठीक ना and case sidebar में आएंगे ठीक ना and यहां पर यहां पर लिखा होगा हमारा orders and यहां पर 3 आजाएगा 3 okay and यहां पर हम जाएंगे react icons में यहां पर तुमारा आए गया होगा भी तक ना यहां पर orders कोई सब्सक्राइब कर लेंगे order अब यह के लिए आसे छोड़ देंगे ठीक ना दीक यह order का गया and इसके अंदर से एर वाटा देंगे ठीक को कि हमारा order पर जाना है यह हमारा यहां पर जाएंगे dashboard पे भी हमने लिक लिंक लगा रखाई रहा अलाई के अंदर and यहां slash orders ठीक है and यहां refresh यह पर आइकन लिया तो आईकन लिया रहा तो मैं यहां पर आइकन देखूंगा यहां कौन सा आइकन लगा रखा है वह यह आइकन लगा दूँगा मैं यह रहा ठीक है इसे copy किया and यहां पर paste कर दिया ठीक ना यहां से मैंने इसको import कर लिया and इसको उपर यहां से ठीक ना यहां से देखे मैंने icon भी change कर लिया यह यहां पर हमको लिस्ट एड़ करनी अपनी सो मैंने अब जली से क्या करूंगा यहां यहां यह एड्मिन की यह लिस्ट ठीक है एक एक टेकरी पर जाओंगा एक टेकरी लिस्ट पर जाओंगा and जैसे हमारे यहां पर के टेकरी के लिस्ट आ रही है ना यह वाली ठीक है सो सेम टू सेम मिर को यहां पर कॉपी करना यह कि यहां पर एक फाइब के बाद न है और मुझे यह भी कॉपी करना है पहले यहां पर यहां पर इसके बाद पेश्ट करूंगा सब कुछ हमारा युवाई बना पड़ाया ठीक है और मिर को क्या करना यहां पर यह यह हमारा ओडर का पेश था ओके तो मैं यहां पर सब्सक्राइब करूंगा यहां पर अधिश्ट देटर फोम एपी आई वो कॉल कर लिया और यहां पर ओडर यूदिश्ट एड़ कर लिया एंड जो आमने फ्रेंट यहां पर बनाया हमारा देखिए टी-ेच से टी-ेच मैं कॉपी कर दूंगा रिप्लेश ठीक है यहां पर आते हैं अब कि सोमने से कॉपी किया को अधिश्ट प्लेश्ट इसे मैंने कमप्लीट बोडी कॉपी किया एंड इसे रिप्लेस एंड नीची आएंगे इसे भी कोपी कर लेंगे ठीक ना एंड ये चीज़ रिप्लेस अब चेक करेंगे एक बार हम अपने और वाले पेज़ पे देखे यूज इट्रेक्ट इस नॉट डिफाइन तो यूज इट्रेक्ट भी देखना पड़ेगा मैं और पर जाएंगे इसको रिफ्लेश करूंगा दुबारा अच्छा यहां पर ठीक ना इसको यहां से इंपोर्ट करने पड़ेंगे इसको कॉपी किया एंड यहां पर ठीक है एंड उसके बाद हमारा यह कॉपी कर लेंगे पूरा अब चेक करेंगे अब यहां पर जाओंगा मैं एंड चेंज को कॉपी कर लिया यहां पर पेस्ट कर दिया ओके एंड और क्या बोल लाता है यह देखें बागे सब्सक्राइब यहां पर डिस्प्ले होई रहा है ठीक है एंड शो प्रोडक्स एंड प्याजिनेशन ठीक है शो प्रोडक्स यह रहा है एंड प्याजिनेशन यह रहा प्याजिनेशन ठीक है यह इंपोर्ट सब्सक्राइब होगा ठीक है यहां पर दीक है मॉडल भी आ रहा है यहां पर भी same to same वही काम कर लेंगे यह तीन चीज़ कॉपी करी ठीक है एंड यहां पर आके कि डाइलोग मैंने कॉपी कर लिया एंड कहां पर एड करना है इंको सबसे पहले तो मैं यहां पर यह कर लूँआ ठीक है कि यह भी कॉपी करना है एंड यहां पर एंड यह प्रॉडक्स भी लेना है यहां पर ठीक है इस टीकलिक में अमारा अपन नहीं हो रहा अच्छा देखे ओपन मोडल हमारा हो गया है ठीक ना देखे ओपन हो रहा है हमारा एंड इसको सेम टू सेम हमको क्या करना पड़ेगा यहां पर रहे एंड प्रोडक्ट मोडल जो है इसकी सी एसस यहां से पिक कर लेंगे कॉपी कर लिया हमने ठीक ना एंड यहां पर जाएंगे अपने इस पर एंड यहां पर यहां आइकन ऐसा आ रहा है क्यों देखता हूं जाना क्यों आ रहा है इसा यह रहा क्लोस क्लोस भी लेना पड़ेगा हमको यहां से कॉपी कर लिया एंड एड मिन वाले में भी एड करते क्लोस को भी ठीक है एंड एक वर चीज़ हमें लेनी है यह रहा एंड यह करूंगा मैं करदर करदर पॉइंट ठीक है अब प्रॉपर तरीक से मारा यह मोडल आ चुका है ठीक है एंड यहां पर हमको क्या करना इक पूर कान जैसे हमारा ग्लू में आ रहा है ना टीएड यहां पर डार्क करदेंगे अब चेक करेंगे प्रॉपर झाल प्रिट्रेश करना पड़ेगा एक वर और अगया एंड यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर करना है हमको प्लेस ओडर ठीक है ना कंफर्म करना है यहां पर इसको यह जो हमारा बैज कहां पर है को यहां पर इसमें एक चीज़ और करना ही हमको अच्छा हाँ अच्छा हाँ और क्लिक पर यहां पर इसमें एक चीज़ और करना ही है कि और स्टेटस में कि यहां पर बेज दूंगा मैं कि कंफर्म ठीक है कि यहां तो कंफर्म भेज दिया मैंने यहां पर अब जल्दी से यहां पर आते है कि यहां पर आजाए का लट स्टेटस एंड में किलिक करूंगा तो यहां पर आजाए का लट स्टेटस्टिक है एक पर चीज़ यहां पर एक कर्सर नाम की किलास एड हो जाएगी यहां पर ठीक ना एंड यहां पर एक चीज़ और कौन से ओर्डर का वो करना है हमको यहां पर आजाएगा मारा और डॉट आईडी और डॉट आईडी यहां पर जाएंगे हम यह वाला ठीक ना जाएंड परामेटर हमको यह पास करना है कि कौन सा ओर्डर को हमको अप्डेट करना है कि यहां पर जाएंगे हम यह यहां रहा ह्यां रहा है कि इससे क्लोज कर दूकुर तो में ओर को कि अब देखिये मुझी का आप क्या करना है उस सारे order की details, fetch करानी है ठीक है ना पहले तो, यहाँ पर fetch data from api same to same order में id यहाँ पर आ गया, ठीक है ना, and यहाँ पर const, single order, set single order, unit state, ठीक है, and gst यहाँ पर order आता है ना, इस पठा देंगे, ठीक ना, जैसी मैंने उस पर click किया, वो data लेकी आया, ठीक न, and जो data हमारा लेकी आया था, अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, order, ठीक न, अब देखे, order में क्या क्या हमारा पर pass हो रहा था, मैं यहाँ पर जाता हूं, client में, and checkout में जाऊंगा, यहाँ पर मैंने, ऐसा कर दिया, and यहाँ पर देखिए, name phone number ऐसा ही है, ठीक ना, तो name में क्या आएगा यहाँ पर, res.name ठीक है, res.phone number ऐसा कर देखिए, ठीक है, and amount भी है यहाँ पर, amount भी है ठीक है, res, and यहाँ पर res, ठीक है, and card data के अंदर हमारा जाएगा, card data के अंदर जाएगा हमारा, यह वाला, res.products, ठीक है, and मैं इस पर आदूँगा एग बाल, अभी के लिए रहन दूँगा, मैं इस order को, control.lock कर आँगा कि हमारा यहाँ पर data कैसे कैसे आ रहा है, ठीक है, हमें इस पर, ठीक है, आप देखिए यहाँ पर, ठीक है, ठीक है, यह सारा data मारा फिलो क्या है, ठीक है, अमाउंट में ऐसा आया है, and बाकी तो हमारा, same ही है, ठीक है, बस हमारा यह नहीं आया है, अमाउंट, सो हमारा अमाउंट की नहीं है, पार्षेंट रिस्पोंस, अच्छे देखिए, रिस्पोंस डॉट अमाउंट है यहाँ पर, इस्पोंस डॉट रिस्पोंस डॉट रिस्पोंस, इस्पोंस डॉट की रिस्पोंस, कि यह प्रफ्रेक्टली यहां पर हो गया अब हमको क्या करना है इसको एडिट करना है अप्डेट करना है इसको ठीक न यहां पर एक स्टेटस भी तो है स्टेटस ठीक है न यहां पर स्टेटस में जाएगा इस्टेटस ठीक है यह हो गया एंड मैं जाओंगा इस पर सर्वर वाले पर कि जावर्ट में गए और्ट का बना या था जा अइड का बना या था विल्यटका बना या था एंड आप्डेट का नहीं है आंबना लेते हैं को कि कुपी कर लिए संट आप अँप आप लेंगे अपडेट की यहां पर नेम देखिए यहां पर सारा सब कुछ यह कैसे जाएगा क्रेट पर हम क्लिक करेंगे यह कॉपी करेंगे इसे यहां पर पेस्ट करेंगे और यह स्टेटस में और एक्यो डॉडट बॉडी डॉडट स्टेटस एक ना न्यूमेट ट्रू एंड बागी तो यह सही है ओर्डर कैनोट बॉप्डेटेटेड एंड यहां पर कि एक बार हम इसको अप्डेट करके देखते हैं ठीक ना अप्डेट के लिए हमने क्या किया है यहां पर आएंगे अप्डेट का हमने यह बनाया था एड़िट डेट यह तो यह ठीक है यहां पर आएंगे अप्डेट को कॉल किया एंड यहां पर अप्डेट अप्डेट में और यह आईडी एंड उसके बाद जाएगा यहां पर ओर्डर डॉट देन रिस्पॉंस अप्डेट न जैसे अप्डेट होता है हमारा ओके एंड उसके बाद करेंगे यहां पर पेश्ट को अटा देंगे अब यह पर चैक करके दिखते हमारा ओडर यह वैल्यूस नौट इफाइंड किया है यह रहा वैल्यूस अब देखिए यह हमारा भी पैंडिंग है मैंने क्लिक किया एंड यहां पर क्या हुआ अभी प्रेंटिंग गी है प्रेंट में पंडिंग अ मिन्ट आ मिनट अ कि अब देखिए अभी पैंटिंग है तो हमको अलट आना चाहिए करन फॉर्म का करन फॉर्म तो आ रहा है है यहां पर कि इसे ओर्डर स्टेटस करते है ठीक ना कि मैंने लोकर जाता हूं अब देखिए मैंने जैसे इसको क्लिक किया यहां पर कि दोनों हमारी डन हो गई है कि देखिए एडिट की भी डन होगे पूरी यहां पर आए अभी स्टेट स्पेंडिंग की हो है अब कि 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 इस्टेटस कि एक मिनट कि यह कंसल्ट लोग में तो आया होगा ना कि यह स्टेटस कन्फर्म आ गया है आपर कि कि मैं रिफ्रेश्च करूँ एक बार कि बट यहां पर अपडेट नहीं हुआ इसमें प्रॉपर आ रहा है कि यहां यहां देखिए एक बार आईडि या निक चीए थी पी अवाली आईड़ सब्साइब आप कि सभी तो कर रहे हैं और उसके अंदर आईडी कि अब के हम चाह करते हैं आपर अच्छा हमको यह कि इस पॉंस में हमको यह मिला है पैंडिंग ही कि समय पर क्या करता हूं कि आरी क्यों डॉडट बॉड़ी कि देखें यहां पर यह स्पेलिंग गलत है कि इसकी वज़े से हमारा सब गलत हो गया कि मैं रिफ्रेश्ट करता हूं दुबारा कि मैं दुबारा यह से करूंगा धेकर अब कन्फर्म हो गया ठीक है रेडिगूड एंड पर यह यहां पर क्लिक करूंगा तो देखिए यह हमारा कंफर्म हो जागा ओडर को देखें गाईस यह तो मारा ओडर का पेज कंप्लिटली हो चुपाई एंड आज की वीडियो में इतना ही टिका न एंड नेक्स वीडियो में हम कुछ अच्छा करेंगे ठीक है तो यहां पर देखें एक चीज और हो गई है य मतला है बिना लॉग इन के अंदर का पेज यूजर नहीं देख सकता ठीक न जब देखें यहां पर ओडर जब भी देखें लॉग इन यह यूजर एंड देख पा रहा है ठीक है तो उसको एक बार हम फिक्स कर लेते हैं कि तो यहां पर जाओंगा लोग इन में अट जैसे यहां पर साइड इन होता है है कि यहां पर एड में आता हुँ कि पहले किसी भी पेज़ पर आता हुँ मैं आतों एब पर यहां पर ठीक है ना देखिए इस login यह रहा देखिए बार-बार हमारा call होता है ठीक है मैं यहां पर चेक करता हूँ इस login फाल्स है तो window.location.hrf अब देखिए यह हमारा user login नहीं है ठीक है एंड मैं अगर यहां पर dashboard पर आता हूँ देखिए मैं orders को open करने की कोशिश करता हूँ तो यह सीधर login पर लियाएगा हमको बार-बार यह हमारा refresh हो रहा है अब तो हमको यहां पर क्या करना पड़ेगा एक और यूज़े लगाना पड़ेगा यह कि आमने कि इस पॉपी करेंगे तो यहां पर सैट लोग इन तैसे करतेंगे ट्रू अधर्वाइज इससे यहां से अटाके अच्छा करतें देखिए मैं लोग नहीं पाया है अब बार पर रिफ्रेश्ट ही हो रहा है तो यह की बार चलना चाहिए ना अच्छा देखिए जैसे हमने यहां पर किया था क्या नाम इसका यहां पर आएंगे हम क्लाइंट में साइन पर ठीक है यूज नैविगेशन कॉल करेंगे हैं यहां पर इसमाएंगे ठीक है एंड यहां पर कॉपी करेंगे पेस्ट एंड यहां पर सीधा इस्ट्री के टिक है क्या हो रहा है एक पंट थे हुज रहा है यूजने विकर्ट इस नोट इफाइन करें तो गाइस हम इसको क्या करते हैं साइड बार ओपन करते हैं इसकी यहां पर एड़ करेंगे ठीक सको कट करेंगे यहां से एंड यह इसे कट करेंगे एंड यहां पर अब चक करते हैं वार अब चक करते हैं यहां पर है अब चरक करते हैं वहारा यह कह रहा है यहां पर इसे मैंने हटा दिया इसे मैंने हटा दिया इसको नहीं करना तो कुछ यहां पर इसा कॉपी किया एक इस्टेट यहां भी ले लिया हमने ठीक है अप्च्या करते है कि यूज इसक्ते इस नोट इपाइं यूज इच्ट को भी आपर इफाइं कर लिया हमने इसे नहीं भाइं पर घुडब्र इसद इस नोट इन को लिएगा एगा इसे लिएगर इन यहांसे लिए लुक नोट अचुका यहद का यहां से अब सीधा पेज ओपन करा सकते हैं तो यह भी हमने लगा दिया है so guys hi आज की विडियो में इतना ही okay and i hope आज की वीडियो पसंद आई हो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो थो प्लीस मेरे चैनल एड्वांस UI Tech News को सब्सक्राइब जरूर कर लें क्यूपकि मैं आपके लिए best content made to provide लाता हूं YouTube पर guys टिकां ना while यह सब कुछ हमारा कंफर्म हो चुका है ठीक ना अन्यास देखिए आप यह प्रड़क्ट बगएरा सब कुछ देख सकते हैं ठीक ना चले मिलते हैं नेक्स डूडियो में हो के नेक्स डूडियो में हम कुछ इसका आगे का काम करेंगे दोस्तों ठीक ना थांक यू फर वाचिंग इस वीडियो